अब यहां मुंबई इंटरनेशनल एरपोर्ट चात्रप्रतिक्षी वाजी महराज तर्मिनर्ट यहां है भूम रहें अभी गयत मादर से छोड़कर के आ रहे हैं जिनको छोड़ना था वहां से छोड़कर आएं इस वीडियो नारे माँ वीडियो नहीं दोटोटो कीचे हैं द और उच बहुत बड़ा लगा हुआ एक का लोग वहां से जिनको जाना था हुगा है हम लोग भूं रहे हम भी आतुक हैं मुंभ भी जो शोड़ने जो भी मुंबई वरा ख़ता पूर्ट फूर्व मुंबई परात करता हैं और ये वे यांप वहन परांटेन हैं कि नोर्मल लाइट लगा हुआ है बहुत अच्छा नीचे इतना मस्त लगा है ना या पीड लगा एक एक बहुत खुप्सुरत एयरफोट अच्छा लगा आदे कि अब जाएंगे आज रहेंगे पर दोटा हो जाएगा कि अब पिर जाएंगे अब अब पर दिखाने बहुत कुपसूरत और बहुत नीचे तक है है यह सी जाएंगे को हम जा रहें हाजी अली जारगा जो समंदर के बीचों भीच है इक रास्ता गया हुआ है और बहुत ऐसे घुल में लिए देखते हैं क्या जैसा है बहुत बूर से आ रहे हैं हम लोग भी आते से चले-देखते क हैं उतको खॉंच पाते हैं नहीं क्या है क्या है रहता है जी जानल में हैं है क्लिधक अब धून बहुत दूर से आ रहे हैं दो पैदलों से चलिए देखते हैं वह जो हम कल गये थे जुह जुह चपाती उससे बहुत बढ़िया नजारा यहां का मतलब बहुत अच्छा यहां था यहां समंदर कचड़ा बाहर फेका हुआ है फेका हुआ है और बाकी सीन बहुत मस्त है पीछे पत्थर वत्थर है सामने दरगा है इसमें आके समंदर के लहरे लड़ती है जो कि अभी नहीं लड़ रहा है थोड़े दूर है उदर दूर दूर तक है पूरे समंदर और हम लोग है पांच लोग गुम्रें बस ऐसा ही जा रहें देखते हैं क्या रहता है वहां पर क्या नह समंदर में मुझे बहुत बढ़ा लग रहा था समंदर में मतंद बहुत आंदर आपके लड़ता है पानी अभी नहीं आया है आता तो और मजा आता है चलिए इसमें बोट में पता नहीं बोटिंग कैसे लोग कर लेते हैं इतने लहरों में तो बस ओधेखो सब बन रही है विली है वो सारी पानी में बन रही है तो मिलते हैं आप से थोड़ी देर में दर तो वस आ गया है इनका किर्पा था अब देखेंगे क्या क्या है यहां पर आप तो भी बताएंगे इस लोकेशन बहुत अच्छा है आप मुंबई आओ तेक बार जरूर आओ फूर ने बहुत अच्छा जगा है देख रहे हो है रियल में बहुत अच्छा लग रहा है मुझे अधर वहां चलना चाहता है क्योंकि वहां पर पानी लड़ रहा है पता नहीं जाना एलाव है कि नहीं वहां वहां चली देखते हैं देखते हैं जाएंगे अगर भूलेंगे तो नहीं जाएंगे कि यहां पानी लड़ रहा है पास में तो बहुत अच्छा लगता उसको देखने में इस सबसे तो चूता भीग गया जूते में पानी भी हो गया और फ्रेयर में जलन भी हो रहा है लेकिन कुम रहा है अच्छा है खुब सूरत है बहुत मज़ा रहा है यार सच में जुहू पर मैं गया नौ जुहू चुपाटी मुझे मतलब नहीं इंट्रेस्टिंग लगा मतलब समंदर दीख रहा था बस और कुछ नहीं वहां पर सब बालू दीख रहा था कचड़ा था और कुछ नहीं था य सब बना रहे हैं सब इदर दरगा आया नहीं और समंदर बहुत मजा रहा है देखने में और यह बहाई सब बोले हमको आने के लिए इसके सली के साथ आया है और यह है और गुल्डी है मामा आ है पाउंच लोग आए हैं अच्छा लग रहा है अब यहां सा जाएंगे हम तो वहां से गाड़ी पक्ड़ेंगे फिर लगमानती लग से फिर उसे बाद चले जाएगे घर जाएँगे 29 तारीक 28 मतलब पहुंचें 28 तक वहां बहुत अच्छा लग रहा है मन तो कर रहा है जाने के लिए वहां काम चल रहा है तो सायद वहां जाने के लिए मना कर दे लोग गए हैं अभी हम भी हो सेकता जाएंगे वहां पर देखकर आते हैं फिर उसके बाद से चलते हैं गेटवे अफ इंडिया मुंबई वह भी आपको दिखाएंगे वन्हेरा वीडियो में हमको यहां पर मिला है किकड़ा कि देखने के लिए पुछली हम जा रहे हैं नदी किनारे अब बड़े ध्यान से जाना होगा कि पत्थर है बाई पहर और सिलिप बता है मुबाइल तो फूटे गाई हम भी तूट जाएंगे हम तो आगे थोड़े नीचे अब वो लोग है आज हो उनको थोड़ा दिक्कत होएंगा बेग लिए हैं जूता पहन रहा है पानी से बिग गया जैसे मेरा बिग गया है कि बहुत डेंजरे वहां समय तो आ गया हो लोग आ रहे हैं जा रहें उधर इसमें पानी भी है यार पत्थर हाँ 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 बनाना थोड़ा रिल बना रहा है मेरा गोल्डी बनाओ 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 जल्दी नहीं तो कोई बोलेगा कि भाग वहां से भाग हटो और हम आगए ह इतना अंदर वह रहा दरगा यह पथर आगे इने पत्थर औरते यह वहां तक हम भी जाएंगे वह तक यहां पर सीप में हम अमें मोटी मिल सकता है तो ढूड़ने के कोशिस हम नहीं करेंगे पत्थल कैसे हुआ है यहां पर चलो ठीक है जैसे भी हुआ है तो चलिए अब फोन को रखते हैं जेब में आई इंजोई करते हैं किसीन चलते हैं आगे नहीं तो मुबाइल तो गिरेगा ही हम भी गिर जाएंगे चलिए इंडिया गेट गेट वे अप इंडिया मुंबई देखो कितना बड़ा है यह रहा हमारे सामने यह रहा कि पानी ढुच जा रहा है जूता भी का गजवा है हमारा गया इंडिया गेट मुद्या गेट हमां प्रक्रमै में पाल्टा करें यह दो को इस्टंट इस्टंट जार्ण कि यहां में लगे श्टंट करेंगा वह तो यह बस वीडियो बना रहा है चलो जाग देखते हैं पास में क्या है जो इसमें पुब्लीक को जाना एलाव नहीं है लेकिन देखो क्या कौन गया है कुट्टा कुट्टा के डॉग बैठाई डॉग कि सामने ताज अटल और यहां पर हम और हमारे की पांक चलोग सब लोग आए हैं और उधर समंदर और इधर भी समंदर जो पानी के जहाज दिख रहा है अभी थोड़ा जाते हैं उधर से साइड से देखते हैं तेरे आपको भी दिखाते हैं चलिए बहुत मजायाएगा गेट अगे सिरलंका जाएंगे इसके लिए जानव एक्चे नहीं तेमिलादी तब हो गया है हम लोग अच्छे से भीग गया है और यहां पर यही है कि नीचे फर से बले कलर में यह सब है इस पर आदमीं भूम सकता है जब देख सकता है और बाकी उस पर लिखा हुआ है कि एक मतल अंग्रेज राजा उन्ने से गारा में बनवाया था इसको एरानी यहां पुष्क आया थी पहली बार तो समंदर से शीप द्वारा तो इसके लिए उसने बनवाया था इसको कि वाई थी जब भारत के धरती पर पहली बार कदम रखी तो इसी गेट से उसका एंट्री कराया तो इसलिए इतना बड़ा गेट बनाता है और इतना बड़ा सीप में आई होगी तो इसलिए